जय माता दी। vaishno devi से जुड़ी हर लेटेस्ट जानकारी जानने के लिए सब्सक्राइब करें devotional point और बेल आइकन भी ज़रूर दबाएं।
जय माता दी। devotional point एक बार फिर से आप सभी भक्तों के लिए नई ताज़ी वीडियो लेकर हाजिर है। अगर आप vaishno devi यात्रा पर जा रहे हैं तो यात्रा से जुड़ी बड़ी जानकारी आप भक्तों के लिए devotional point लेकर आया है, तो वीडियो को अंत तक देखना ना भूलें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। जो नज़ारा आप सभी भक्त सामने देख पा रहे हैं, कटरा चौक और मार्केट का नज़ारा है, जहाँ पर चहल पहल साफ देखी जा सकती है। दुकानें यहाँ पर खुली हुई भी देखी जा सकती है। प्रशासन के मुताबिक सुबह सात बजे से लेकर शाम को सात बजे तक दुकान खोली जा सकती है यहाँ पर व्यापारियों द्वारा, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। यानी कि आप कटरा मार्केट में जाकर शॉपिंग भी कर सकते हैं। होटल्स भी यहाँ पर खुले हैं। आप भक्तों को बता देना चाहता हूँ, सत्रह जुलाई को माता रानी की यात्रा पर पच्चीस हज़ार से भी ज़्यादा भक्तों ने रुख किया, जिसके चलते भवन पर एकदम से भीड़ बढ़ गई। कुछ इसी तरीके से नज़ारा वहां पर देखने को मिला। अगर आप माता रानी की यात्रा पर जा रहे हैं, तीन चीज़ों का आपको खास ख्याल रखना है। पहली चीज़ ये है कि ठंड भी यात्रा पर है, दूसरी चीज़ ये है बारिश भी हो रही है, और तीसरी चीज़ है भक्तों की संख्या भी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखकर आप यात्रा में जाएँ। कुछ इसी तरीके से भक्तों को सोने की जब जगह नहीं मिली तो उन्हें यात्रा मार्ग पर ही विश्राम करने का फैसला करना पड़ा। माता रानी की यात्रा पर ऐसा नज़ारा काफ़ी लंबे समय बाद देखा जा रहा है। अगर दिसंबर दो हज़ार बीस की बात करी जाए, नए साल के आसपास ही ऐसा नज़ारा देखने के लिए मिला था, तो ये कहीं ना कहीं अपना में बहुत ही बड़ी बात है। आप भक्तों को बता देना चाहता हूँ, अगर आप माता रानी की यात्रा पर जा रहे हैं, vaishno devi यात्रा पर जा रहे हैं, तो कुछ चीज़ों का आपको खास ख्याल रखना होगा, जैसे कि बैटरी कार और हेलीकॉप्टर सेवाएँ। ये दोनों सेवाएँ ऐसी हैं कि जब मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है तो दोनों सेवाओं को ज़्यादातर रद्द करना पड़ जाता है। सबसे ज़्यादा यहाँ पर मेन बात यह है, जो हेलीकॉप्टर सेवाएं हैं वो हमेशा रद्द रहती है अगर मौसम ख़राब हो जाता है। हालांकि बैटरी कार सेवा तब तक चलती है जब तक रास्ते में किसी तरीके की कोई रुकावट नहीं आ जाती, जैसे कि भूस्खलन जैसी कोई रुकावट नहीं आ जाती। बाकी माता रानी की यात्रा पर सभी सेवाएं चल रही हैं। घोड़े खच्चर पिट्ठू पालकी की पूर्ण रूप से सेवाएं चल रही हैं। भवन से भैरव बाबा के बीच में चलने वाली रोपवे की सेवाएं भी पूर्ण रूप से चल रही हैं। तो अगर आप माता रानी की यात्रा पर जा रहे हैं तो बाकी आपको खास दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ेगा। कुछ इसी तरीके से माता रानी की यात्रा पर भक्तों का बढ़ जाना काफ़ी बड़ी बात है। आप भक्तों की जानकारी के लिए बता देना चाहता हूँ, फिलहाल श्री माता vaishno devi यात्रा पर रोज़ाना रुक रुक कर बारिश हो रही है। बादलों ने माता रानी के त्रिकुटा पर्वत को जैसे घेर लिया है। तो अगर आप माता रानी की यात्रा पर जा रहे हैं तो एक चीज़ का ध्यान रखना है कि ठंड के कपड़े लिए बिना यात्रा पर बिल्कुल भी नहीं जाना है, जिससे कि आपकी यात्रा में आपको कोई भी दिक्कत का सामना ना करना पड़े। तो अगर आप भी जा रहे हैं श्री माता vaishno devi यात्रा पर दर्शन करने के लिए तो ज़रा comment में जय माता दी लिखकर अपनी हाजिरी लगा दीजिए। वहीं अगर आप पहले ही माता रानी की यात्रा पर जाकर आ चुके हैं तो comment में अपना एक्सपीरियंस बताना ना भूलें कि आपकी यात्रा का एक्सपीरियंस कैसा रहा। वहीं आप सभी भक्त जो सामने नज़ारा देख पा रहे हैं, चरण पादुका मंदिर परिसर के पास का नज़ारा है, जहां पर भक्तों की आवाजाही साफ देखी जा सकती है। कुछ इसी तरीके से माता रानी की यात्रा पर भक्त बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं, माता रानी की यात्रा को सफल बना रहे हैं। आशा करता हूँ भक्तों को वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो में दी गई सभी जानकारियाँ आपके ज़रूर काम आएंगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर अपना सहयोग दिखाना बिल्कुल भी ना भूलें।
साथ ही वीडियो को सभी के साथ शेयर करना ना भूलें। अगर आप चाहते हैं माता रानी की यात्रा से जुड़ी रोजाना नई और ताज़ा तस्वीरें प्राप्त करना, पिंडी रूपी दर्शन प्राप्त करना, तो आप हमें Instagram और Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और आपकी स्क्रीन पर भी मिल जाएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय माता दी।